दोस्तों, आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रहेगा William Shakespeare के ऊपर। तो आप लोगों को तो ये बात बहुत अच्छे तरीके से पता होगी कि William Shakespeare जो हैं वो इंग्लिश लिटरेचर के बहुत बड़े नाम हैं। अब इनसे ज़्यादा बड़ा तो कोई इंग्लिश लिटरेचर में है नहीं। तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे कि William Shakespeare का जो बायोग्राफी है उससे रिलेटेड जितने भी की फैक्ट्स हैं उन सबको हम देखेंगे। चूँकि एक बहुत बड़े राइटर हैं, इन पे बहुत बड़ी वीडियो बन सकती है, तो मैं इसको पार्ट बाय पार्ट लेकर चलूँगा। दो पार्ट में बनाऊंगा, पहला पार्ट ये है, दूसरा पार्ट में उनके जितने भी वर्क्स हैं उसके मैं की फैक्ट को लेकर चलूँगा। लेकिन इस वीडियो में हम क्या करेंगे कि William Shakespeare का जो बायोग्राफी है और उस बायोग्राफी में जो की फैक्ट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, हम उस चीज़ को देखते हुए चलेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि William Shakespeare का जो जन्म है वो 1564 में हुआ और उनकी मृत्यु जो है वो जो मृत्यु जो हुई उनकी 1613 में हो गई। अब इनको इंग्लिश नेशनल पोएट बोलते हैं, यानी कि ये इंग्लैंड का नेशनल पोएट है। इनको बार्ड ऑफ एवॉन भी बोला जाता है। तो ये बार्ड ऑफ एवॉन जो है वो शेक्सपियर को कहा जाता है। इन्होंने टोटल 38 और हाफ ड्रामा यानी कि साढ़े अड़तीस ड्रामा इन्होंने लिखा, एक सौ चौवन सोनेट और दो लॉन्ग नरेटिव पोएम इन्होंने कंपोज किया। जब ये 18 साल के थे तो इनकी जो शादी है वो एन हैथवे से हुई, जो कि इनसे 26 साल बड़ी थी, यानी मान सकते हो कि 8 साल इनसे वो बड़ी थी। He wrote Hamlet, उन्होंने हेमलेट इसलिए लिखा था क्योंकि वो अपना, उनका जो बेटा था हैमनेट, उसकी मृत्यु पर वो बहुत ज़्यादा दुखी थे और यही कारण था कि उन्होंने हेमलेट जो वर्क है, जो कि इनका सबसे फेमस वर्क है, उसको उन्होंने लिखा था। अब दोस्तों लॉर्ड चैम्बरलिन मेन, जो कि एक, ये एक थिएटर था उस वक्त का एलिजाबेथन पीरियड में, लॉर्ड चैम्बरलिन मेन, उसमें वो वहाँ पर परफॉर्म करते थे। इन 1623 यानी कि 1623 में जॉन हेमिंग्स और हेनरी कॉन्डेल ने शेक्सपियर का पहला यानी कि फर्स्ट फोलियो पब्लिश किया, जिसमें दो वर्क नहीं थे। मतलब जितने के, शेक्सपियर का जितना भी वर्क है उसमें से दो वर्क को हटा दिया जाए तो वो सारा का सारा फर्स्ट फोलियो में आपको मिल जाएगा, जो कि सबसे पहले 1623 में पब्लिश हुआ और उसको पब्लिश किसने करवाया था, जॉन हेमिंग्स और हेनरी कॉन्डेल ने। उसमें दो वर्क नहीं है। अब कौन दो वर्क नहीं है वो हम लोग लास्ट में देखेंगे। बेन जॉनसन ने एक प्रीफेस लिखते हुए शेक्सपियर पर यह बोला कि he was not of one age but for all time. मतलब कि बेन जॉनसन ने यह बोला था कि शेक्सपियर जो है सिर्फ एलिजाबेथन पीरियड के ही एक राइटर नहीं है, वो सारे एज के राइटर है और सारे लोगों को उनका जो इन्फ्लुएंस है वो उनके ऊपर रहना चाहिए, सारे लोगों को शेक्सपियर को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि वो एक एज के राइटर नहीं है, वो सारे एज के राइटर हैं। निकोलस रो जो थे वो शेक्सपियर के पहले बायोग्राफर थे।
अब थॉमस राइमर जो कि एक ब्रिटिश राइटर हैं, तो थॉमस राइमर ने इस बात, मतलब वो जो थे वो इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा निंदा किया कि आखिर शेक्सपियर जो थे वो ट्रेजेडी को और कॉमेडी को क्यों मिक्स कर देते थे। क्योंकि थॉमस राइमर का ये मानना था कि अगर जो कॉमेडी है वो कभी ट्रेजेडी नहीं बन सकती और जो ट्रेजेडी है वो कभी कॉमेडी नहीं बन सकती। तो अब शेक्सपियर का बहुत सारा वर्क देखोगे तो उसमें क्या पाओगे कि हाँ ये ठीक है, ये कॉमेडी तो है, उसके साथ साथ ट्रेजेडी है, यानी कि ट्रेजिक कॉमेडी है वो। लेकिन थॉमस राइमर जो थे उन्होंने बहुत निंदा किया था शेक्सपियर को इस चीज़ को लेके कि ट्रेजेडी जो है और कॉमेडी जो है वो दोनों एक साथ नहीं चल सकता, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। जॉन ड्राइडन ने बेन जॉनसन को ये कहा था कि I admire him but I love Shakespeare. मतलब कि जॉन ड्राइडन ने बेन जॉनसन को कहा कि मैं आपकी प्रशंसा तो करता हूँ, बिल्कुल मैं प्रशंसा करता हूँ, आप बहुत एक अच्छे राइटर हैं, बट I love Shakespeare, लेकिन अगर प्यार का बात है तो वो तो शेक्सपियर से है। तो ये जो लाइन है वो जॉन ड्राइडन ने बोला था। अब जो शेक्सपियर हैं वो कॉलरिज के द्वारा, सैमुअल टेलर कॉलरिज जो कि एक रोमांटिक एज के बहुत ही बड़े राइटर हैं और, और उनका एक बहुत ही सुंदर बैलेड है rime of the ancient mariner. तो जो उसके राइटर हैं एस टी कॉलरिज, और उसके साथ साथ एक और राइटर हैं अगस्ट विलहेलम वॉन सिलेगल। तो ये जो दो राइटर हैं उन्होंने शेक्सपियर का जो वर्क है उसको ट्रांसलेट किया था और कॉलरिज ने बेसिकली शेक्सपियर को प्रेज किया था। और ये जो राइटर हैं मतलब कि अगस्ट विलहेलम वॉन सिलेगल, इन्होंने जो शेक्सपियर का वर्क था उसको ट्रांसलेट किया था जब जर्मन में रोमांटिसिज्म चल रहा था, यानी कि जर्मनी में जब रोमांटिक रोमांटिक एज था तो उस वक्त उसको और ज़्यादा पॉपुलर करने के लिए अगस्ट विलहेलम ने जो शेक्सपियर का वर्क है उसको ट्रांसलेट किया था। अब दोस्तों जब वो 69 के हुए, जब एज ऑफ 69 ही रिटायर्ड, उन्होंने रिटायर ले लिया। और थॉमस कार्ले जो है उन्होंने एक लाइन शेक्सपियर के लिए लिखा है कि King Shakespeare does not he shine in crown sovereignty over us all as the noblest gentlest strongest of rallying signs in rusty table. तो ये जो लाइन है वो थॉमस कार्ले के द्वारा शेक्सपियर के बारे में बोला गया है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है, हो सकता है कि ये क्वेश्चन आपका बन जाए नेट में। अब अगला जो पॉइंट है वो है कि George Bernard Shaw mocked on Shakespeare और said that new naturalism theatre is set by Henry Addison. तो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ जो है वो शेक्सपियर का उपहास उड़ाते हैं, यानी कि निंदा करते हुए कहते हैं कि जो न्यू नेचुरलिज्म थिएटर है जो कि हेनरी एडिक्सन के द्वारा लाया गया था, उसने शेक्सपियर को ऑप्लिसिट बना दिया। ऑप्लिसिट का मतलब ये होता है कि कोई यूज का नहीं है, शेक्सपियर को एकदम जोकर जैसा बना दिया था। और उसके साथ साथ जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने शेक्सपियर को क्रिटिसाइज भी किया। शेक्सपियर को ही नहीं बल्कि जो भी लोग शेक्सपियर के बारे में बात करते थे उन सारे लोगों को जॉर्ज बर्नार्ड ने क्रिटिसाइज किया है। तो जब आप जॉर्ज बर्नार्ड को पढ़ोगे, जो कि एक, अ, शायद मॉडर्न राइटर हैं, तो जब आप उनको पढ़ोगे तो उनका एक ऐसा वर्क है जिसमें एक डिबेट होता है शेक्सपियर से और, अ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ से। तो जो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का जो एटीट्यूड है वो कुछ इस तरीके का होता है कि वो अपने आप को शेक्सपियर से भी बड़े राइटर मानते थे। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ वो अपने आप को शेक्सपियर से बड़े राइटर मानते थे। तो इसीलिए उन्होंने शेक्सपियर का उपहास उड़ाते हुए यही बात कहा है कि जो न्यू नेचुरलिज्म थिएटर था उसने शेक्सपियर को ऑप्लिसाइड बना दिया था, यानी कि उनको जोकर जैसा बना दिया, कोई यूज का नहीं रखा उन्होंने, ठीक है। अब शेक्सपियर का टी एस इलियट पर बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस था और टी एस इलियट ने, अ, एक कमेंट लिखते हुए कहा कि सा George Bernard Shaw has judged wrong to Shakespeare, मतलब कि उन्होंने ये कहा कि नहीं जॉर्ज बर्नार्ड साहब, आपने शेक्सपियर को बहुत ही गलत वे में जज किया है, आपको जज करने का तरीका सही नहीं है, बिल्कुल गलत है। अगला जो पॉइंट है वो ये है कि हार्ली ब्लूम, जो कि एक राइटर हैं, Harley Bloom said Shakespeare is greatest than Plato and the Saint Augustine, यानी कि शेक्सपियर, हार्ली ब्लूम का ये कहना था कि जो शेक्सपियर हैं वो प्लेटो से और संत अगस्टीन दोनों से बहुत बड़े राइटर हैं। द अगला point, the Riverside Shakespeare is a long running series of edition of the complete work of William Shakespeare published by the Houghton Mifflin company. तो एक कंपनी है द हॉक्टन मिफ्लिन कंपनी, शायद ये एक अमेरिकन कंपनी है। उसने क्या किया कि जितने भी शेक्सपियर, शेक्सपियर का वर्क है उसको एडिशन में उसने पब्लिश किया और उस एडिशन का नाम है रिवर साइड शेक्सपियर, ठीक है। रिवर साइड शेक्सपियर जो है वो प-, किसके द्वारा पब्लिश किया गया है? हॉकटन मिफ्लिन कंपनी के द्वारा। और ये जो, अ, कंपनी है वो शेक्सपियर के सारे वर्क को एडिशन में पब्लिश करती है, ठीक है। अब देखिए, हम, मैंने बोला था ना कि दो ऐसे नोवेल जो है वो एक्चुअली जो दो नोवेल हैं वो फर्स्ट फोलियो में जो ऐड नहीं है वो ये दोनों नोवेल हैं, two Noble Kinsmen and, uh, Pericles Prince of Tyre. These are the work which was not included in first folio, only है ड्रामा नॉट पोएम। अच्छा, तो एक और चीज़ हमको जानने के लिए मिल गया कि जो फर्स्ट फोलियो है उसमें सिर्फ ड्रामा को ऐड किया गया है, पोएम को नहीं है, आ, ऐड किया गया है। लेकिन ये जो दोनों आपको, आ, पॉइंट दिख रहे हैं, टू नोबेल किंग्समैन यानी कि वर्क और पेरिक्लस, ये एक्चुअली में ड्रामा ही है, लेकिन इसको वास्तव में ऐड नहीं किया गया था, फर्स्ट फोलियो में इसको ऐड नहीं किया गया था। तो दोस्तों आज जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो यहीं पे ख़त्म होता है, लेकिन इसके बाद हम फिर पार्ट टू जो है हम शेक्सपियर के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें शेक्सपियर का जितना भी वर्क है उस सारे वर्क्स का की फैक्ट मैं निकाल कर उसमें डालूंगा। क्योंकि शेक्सपियर एक बहुत बड़े राइटर है, दो से तीन दिन तो लग जाएंगे उनके बारे में पढ़ने में, तो दो तीन दिन मुझे, आ, देना पड़ेगा आप लोगों को, और दो से तीन दिन में मैं ज़रूर वीडियो बना कर ला दूंगा इस पे ऊपर। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।